किसान भाईयों को मेरा प्यार भरा नमस्कार किसान क्रेडिट कार्ड के जरिये लोन ले रखे किसान भाईयों के लिए 24 चुलाई 2019 की जो लेटेस नूज है वो जानना बेहत जरूरी है वे सभी किसान भाई जिनोंने किसी भी बैंक से कर्ज ले रखा है तो इस वीडियो को देखिए किसान क्रेडिट कार्ड केसी सी धर को हेतु सूचना हमारे समस्त केसी सी धर को सूचित किया जाता है कि प्रधान मंत्री फसल भीमा योजना के तैत खरीब रवी फसल का भीमा बैंक के मादम से किया जाता है इतना ही नहीं इसके लिए बीमा की रासी आपके किसान क्रेडिट कार्ड के खाते से दी जाती है प्रैधान मंत्री फसल बीमा योजना खरीब दो हजार गुन्नीश की जो अंतिम्तिती है वो 31 साथ दो हजार गुन्नीश है इसलिए आप कोई सूचना के द्वारा आवगत कराया जाता है कि आप अपने किसान क्रेडिट कार्ड खाते से सम्बंदित नियम अनुसार सुनिश्चित करें यदि कोई किसान अपनी फसल की पूरवर्ती योजना फसल में बदलाव लाना चाहता है तो वे दिनांक गुन 30 जुलाई 2019 तक अपनी फसल का बूरा लिखित में सम्बंदित SBI या आप की जो भी साका है उसमें संपर करें हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि इस योजना का लाब लेने के लिए अपना के सिसी खाता आधार से लिंक होना आनिवार्य है यदि आपने अपने आधार कार्ड को लिंक नहीं करवाए तो गुन 30 जुलाई 2019 तक अपनी सम्बंदित साका में जमा कराए ताकि फसल बीमा सुनिश्चित किया जा सके आधार कार्ड नहीं होने की इस्तती में आधार A2 Enrotment करमांक नंबर आपको देना होगा आपके किसान क्रेडिट कार्ड खाते में आधार संक्या नए होने की वज़े से अगर आपकी फसल का बीमा नहीं होता है तो फसल का नुकसान होने पर बीमा कलेम नहीं मिनने पर बैंक जिम्मेदार नहीं होगा ये जानकरी बताई जा रही है तो दोस्तों किसान भायों अधिक जानकरी के लिए आप अपनी नजदी की होम साखा में जाके संपर कर सकते हैं और बताए गई 31 जुलाई 2019 से पहले आपको इस योजना में फोरम अगर आधार जमा नहीं करवाए तो आधार को लिंक करवाना है और इस योजना में लाब पाना है सात्यों इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट के लिए अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्टे वीडियो की लाल रंग की सब्सक्राइब और घंटी वाले वटन को जरूर दबाई और वीडियो को लाइक और सेर जरूर कीजी थैंक झाल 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 झाल